हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel learn technology में। आज हम इस वीडियो में अपने माउस के कर्सर को कैसे animated design दे सकते हैं, कैसे animated लुक दे सकते हैं वो देखेंगे। उसके लिए एक टूल्स या software की ज़रूरत पड़ेगी जिसका नाम है रियल वर्ल्ड cursor एडिटर। ये आप देख सकते हैं, ये मैंने एक animated cursor बनाया हुआ है जिसको मैं अभी यूज कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं उस पर ये एनिमेशन आ रहा है। सो ये रियल वर्ल्ड cursor आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको डाउनलोड करने में दिक्कत हो रही है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उधर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। मैं अभी ये दिखाता हूँ। ये इधर R W designer dot com cursor maker, ये उसका लिंक है। आप ये रियल वर्ल्ड cursor एडिटर ये आप देख सकते हैं। आप यदि आप ये लिंक पर जाएंगे तो ये इधर ये पेज खुलेगा और इधर आप देख सकते हैं डाउनलोड मात्र सात पॉइंट छः एम बी का फाइल है। आप इस पर क्लिक करेंगे तो इधर डाउनलोड होकर आएगा। डाउनलोड होने के बाद उसको आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह का आइकन आपके डेस्कटॉप पर आ जाएगा और आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद ये एक इंटरफेस आ चुका है रियल वर्ल्ड cursor एडिटर का। आप देख सकते हैं इधर ट्यूटोरियल भी दिया हुआ है। आप ये ट्यूटोरियल देखकर भी डिजाइन कर सकते हैं किस तरह का डिजाइन आपको बनाना है। सो अब हमें एक नया डिजाइन क्रिएट करना है तो आप इधर लेफ्ट साइड पर देख सकते हैं क्रिएट ओपन रिसेंट कस्टमाइज ये ऑनलाइन ये दिया हुआ है। आपको क्रिएट पर क्लिक करना है और पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इधर दो ऑप्शन दिया हुआ है। आप cursor from image, image के साथ cursor design करना चाहते हैं या एक नया cursor design करना चाहते हैं वो इधर दिया हुआ है। हम लोग एक नया Mouse Cursor design करने जा रहे हैं, सो उसके लिए मैं इधर न्यू Mouse Cursor में क्लिक करूंगा। यस, न्यू Mouse Cursor में सिलेक्ट हुआ है। आप इधर भी सिलेक्ट कर सकते हैं। हम लोग ये न्यू Mouse Cursor पर सिलेक्ट करेंगे तो आप इधर देख सकते हैं राइट साइड के नीचे क्रिएट लिखा हुआ है और इधर आप देख सकते हैं कैनवास साइज 32 डिफॉल्ट दिया हुआ है। आप इधर जाकर इधर देख सकते हैं 32 48, आप 32 डिफॉल्ट पर ही रखना है और आप क्रिएट पर क्लिक करना है। तो क्रिएट पर क्लिक करने के बाद आप ये देख सकते हैं एक नया विंडो खुल के आ चुका है। आप ये देख सकते हैं राइट साइड की ओर एडिटिंग, लेयर, फॉर्मेट्स वगैरह है और इधर लेफ्ट साइड पर आप देख सकते हैं फ्रेम, इधर प्रीव्यू दिखाएगा हम लोग इधर जो डिजाइन करेंगे इस, और इधर आप देख सकते हैं टेस्ट एरिया भी है। हर डिजाइन किया हुआ cursor आप इधर टेस्ट कर सकते हैं। आप ये टूल्स वगैरह भी देख सकते हैं जिसके प्रयोग से आप डिजाइन क्रिएट कर सकते हैं। सो हम लोग एक डिजाइन क्रिएट करके देखेंगे। उसके लिए हम लोग इधर देख सकते हैं cursor का मेक एरो शेप लिखा हुआ ये इधर उस पर क्लिक करेंगे तो हम लोग ये देख सकते हैं जो मैं अभी यूज कर रहा हूँ वही कर्सर इधर दिखा रहा है। आप इधर राइट साइड पर एरो डायरेक्शन किस किस तरह देना है आप दे सकते हैं। अप की ओर तो इस तरह आ जाएगा, अप राइट देना है तो इस तरह आ जाएगा। आप किस तरह देना चाहते हैं उसको आप इधर रख सकते हैं। और एरो हेड कितना देना चाहते हैं, बड़ा छोटा नॉर्मल किस तरह देना चाहते हैं आप इधर से एरो हेड साइज सेलेक्ट कर सकते हैं। टेल भी देना चाहते हैं तो कितना बड़ा देना चाहते हैं, नहीं टेल चाहिए तो आप जीरो कर देंगे तो ये टेल मिट जाएगा। आप आउटलाइन कलर भी चूज कर सकते हैं इस तरह से, कोई भी इधर आप इस तरह से चूज करेंगे तो ये शेडो भी आ जाएगा। सेकेंडरी फील कलर ये शेडो के काम कर देगा। और आउटलाइन आउटलाइन का ये विड्थ कितना देना है आप इधर चूज कर सकते हैं तरह से। और चूज करने के बाद आप ओके करेंगे तो ये आप देख सकते हैं ये हमारा एक कर्सर डिजाइन होकर आ चुका है। इसका पॉइंट ये देख सकते हैं ये एकदम अच्छी तरह से बना हुआ है। इधर देख सकते हैं बीवेल लिखा हुआ, इस पर हम लोग क्लिक करेंगे। इसका काम है माउस कर्सर को थ्री डी इफेक्ट देना। आप इधर मेथड जो लिखा हुआ है इस पर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इधर अभी हम लोग बीवेल यूज कर रहे हैं तो आप बीवेल पर सिलेक्ट करना है और इसको आप ये एंगल को घटा बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह से मैं ऐसे ही रहने देता हूँ और इसको आप ओके करना है तो आप इधर ये थ्री डी इफेक्ट देख सकते हैं। आप इधर मेक एनिमेटेड क्लॉक भी यूज कर सकते हैं, ये डॉट्स का एनिमेटेड भी बना सकते हैं, ये स्पिनिंग व्हील का भी यूज कर सकते हैं। ये इधर फायर भी है, आप कौन सा यूज करना चाहते हैं ये आपका चॉइस है। आप इनमें से कोई भी चूज करके आप बना सकते हैं। तो इस तरह से ये बन के तैयार हो चुका है। ये हुआ एक फ्रेमवर्क, इधर फ्रेम दिखाया है। एनिमेटेड करना है तो आपको ये एक फ्रेम नहीं दो या तीन चार फ्रेम में आप क्रिएट करके आप उसको यूज कर सकते हैं। आप इधर फ्रेम ऐड करना हो तो इधर प्लस सिंबल है उस पर क्लिक करेंगे तो ये इंसर्ट फ्रेम लिखा हुआ है, उस ये दूसरा फ्रेम आ चुका है। ये पहले हम लोग डिजाइन किया था उसका प्रीव्यू इधर दिखाया हुआ है। आप इधर फिर से डिजाइन करने के लिए हम लोग फिर से इसमें एक एरो शेप पर क्लिक करेंगे और इधर हम लोग दूसरा कलर चूज करेंगे ये इस तरह से और ओके करेंगे। और इधर हम लोग बीवेल पर जाकर इसी पर सेट कर देंगे, ये ओके कर देंगे। ये इस तरह से अब हमारा ये दूसरा फ्रेम हो चुका है। अब हम फिर से एक और फ्रेम ऐड करेंगे और माउस मेक एरो शेप पर क्लिक करेंगे। इधर हम लोग का कलर चेंज कर देंगे कोई भी इस तरह से, और ओके कर देंगे। बीवेल पर जाएंगे, ओके कर देंगे तो ये इस तरह से थ्री डी इफेक्ट आ जाएगा और हमारा ये तीन फ्रेम बन के रेडी हो चुका है। अभी एक और फ्रेम ऐड करना चाहते हैं तो प्लस पर ऐड कर सकते हैं और ये Mouse Cursor पर क्लिक करके आप इधर कोई भी रंग चूज कर सकते हैं। ये इस तरह से ओके करेंगे और बीवेल पर क्लिक करके ओके करेंगे तो ये इस तरह से बन के आ चुका है। अब इसको आप टेस्ट एरिया में जाकर ये टेस्ट भी कर सकते हैं। अभी मेरा कर्सर ये इस तरह का दिखा रहा है और इसका प्रीव्यू अभी जो हमने बनाया है उसका प्रीव्यू इधर दिखा रहा है। आप इधर टेस्ट एरिया पर जाएंगे तो आप देख सकते हैं ये animated हमने चार फ्रेम जो बनाया था वो इधर टेस्ट एरिया में दिखा रहा है। सो इसको अब हम लोग सेव करेंगे। तो फाइल सेव करने के लिए फाइल पर जाएंगे और सेव एज करेंगे। तो आप इधर देख सकते हैं ये इसका extension dot A N I लिखा हुआ है। आप इधर कोई भी नाम लिखकर डॉट एन आई रखना है। तो इसको हम लोग एक नाम दे देते हैं animated. और इसको हम लोग हमारे विंडो जहां इंस्टॉल है उस जगह पर जाकर हम उधर जो कर्सर होता है उसी कर्सर के फोल्डर में ये हमने जो क्रिएट किया है उसको सेव करना है। सो उसके लिए हम लोग सी ड्राइव पर जाएंगे जहां हमारे विंडो इंस्टॉल होकर सेव हुए हैं। तो विंडोज पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं इधर कर्सर, उस पर क्लिक करेंगे तो ये हमारा कर्सर है। मैंने ये रेनबो नाम का एक animated cursor बनाया था जो अभी मैं यूज कर रहा हूँ। अब ये दूसरा है animated dot A N I अभी फाइल नेम दिया है, उसको हम लोग ओके करेंगे तो ये उधर जाकर सेव हो जाएगा। अब इसको हम लोग कैंसिल कर देते हैं और अभी वो काम कर रहा है कि नहीं वो चेक करने के लिए हम लोग कंट्रोल पैनल नहीं तो अपने सेटिंग्स पर जाएंगे। मैं सेटिंग्स पर जाऊंगा और ईज ऑफ एसेस पर जाऊंगा। आप कंट्रोल पैनल में जाकर सीधे माउस सेटिंग्स में जा सकते हैं। मेरे में ये सेटिंग्स में जाकर ईज ऑफ एसेस पर जाकर इधर देख सकते हैं नीचे माउस लिखा हुआ है, उस पर मैं क्लिक करूंगा तो ये माउस का एक विंडो खुलकर आ चुका है। अब इधर हम लोग चेंज अदर माउस ऑप्शन देख सकते हैं, उस पर क्लिक करेंगे और इधर राइट साइड पर आप देख सकते हैं रिलेटेड सेटिंग्स के नीचे दो सेटिंग्स है, adjust mouse and cursor size, additional mouse options. आपको इधर एडिशनल माउस ऑप्शंस पर क्लिक करना है। उधर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं माउस प्रॉपर्टी आ चुका है। आपको पॉइंटर पर जाना है और आप ये देख सकते हैं अभी ये मैं यूज कर रहा हूँ वो कर्सर दिखा रहा है। आपको इधर ब्राउज पर जाना है और अभी क्रिएटेड जो किया है उस कर्सर का नाम क्लिक करना है। इधर animated नाम देख सकते हैं, अभी जो मैंने फाइल नेम दिया था animated dot A N I का, ये animated cursor आ चुका है। आप इसको चूज करेंगे और इधर आ जाएगा फाइल नेम animated, इसको ओपन करना है। आप देख सकते हैं इधर उसका शेप आ चुका है, हमने सिलेक्ट किया। अब इसको अप्लाई करना है और ओके करना है। अब आप देख सकते हैं इधर विंडो पर ये पहले मेरा कर्सर का टेल था, लेकिन अभी कर्सर का टेल नहीं है। ये जो मैंने animated cursor बनाया था वो अभी यूज होने लगा है। इस तरह से आप कोई भी डिजाइन का कर्सर, Mouse Cursor बना सकते हैं और अपने क्रिएटिविटी को इंक्रीज कर सकते हैं, किसी को भी दिखा सकते हैं इस तरह का डिजाइन, तो आपसे कोई भी इम्प्रेस हो सकता है। सो दोस्तों, आज का वीडियो कैसा लगा? यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, share और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।